बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. Viewers, आज हम बैन बनाना सीखेंगे बहुत ही इजी मेथड से। आज की इस वीडियो में जस्ट बैन का है। अगर आप गले की नेक की ये वाली वीडियो देखना चाहें, फ्रंट स्लिट नेक वीडियो, तो आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने चाक पे स्लिट चाक पे लेस और यूँ इस तरह से पलटा लगाया है। अगर आप इसकी भी वीडियो देखना चाहें तो ये भी मेरे चैनल पर अवेलेबल है, वो भी आप देख सकते हैं। तो चलिए बैन बनाना स्टार्ट करते हैं।
व्यूअर्स, ये नेक लाइन मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, इसकी मैंने वीडियो जो है वो भी शेयर कर दी है चैनल पे। अगर आपने देख ली और अगर नहीं देखी, अगर आप देखना चाहें तो आप चैनल पे विज़िट कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मौजूद है। अभी हम इसका ban lagane Ka tarika सीखते हैं कि बैन किस तरह से अटैच कर सकते हैं। यहाँ से मैं इसको हल्का सा अरेब में cutting करूँगी। ये देखें, जस्ट इतना पॉइंट फाइव सेंटर से लेंगे और इस तरह से तिरछी cutting कर लेंगे इसको डबल करके। मैं cutting करके आपको दिखाती हूँ। ये देखें, जिस तरह से ये है इसी तरह से हम इसको डबल कर लेंगे। ये सेंटर लाइन इसकी पहले से ही है और यूँ देखें इस तरह से हम इसको मार्क कर लेंगे। बस जस्ट इतना हमने इसको मार्क करना है और यहाँ से ये जो एक्स्ट्रा है इसको हमने cutting कर लेना है। ये देखें, इस तरह से लाइट सा कर्व आएगा, जो एक्स्ट्रा था वो हमने cutting कर दिया है। अभी हम इसके लिए बैन की cutting करते हैं। पहले हम इसकी मेजरमेंट कर लेते हैं जो कि शर्ट पे ही होती है। इस तरह से हम पहले सेंटर से मेजर करेंगे कि ये सेंटर से हमारा कितना है। तो सेंटर से ये सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव है और साइडों पे मैं इसको टू पॉइंट फाइव लूँगी। अगर आप थ्री लेना चाहें तो वो भी नॉर्मल है, थ्री भी ले सकते हैं, लेकिन मैं टू पॉइंट फाइव ले रही हूँ। तो टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव फाइव हो जाएगा और ये सिक्स पॉइंट फाइव है, टोटल इलेवन पॉइंट फाइव मैं लेंथ लूँगी और वन इंच की विड्थ लेके एक पट्टी चेपी पे काट लेंगे। ये देखें व्यूअर्स, ये इलेवन पॉइंट फाइव लेंथ में और वन इंच विड्थ में मैंने एक पट्टी काट ली है। अभी हम इस तरह से इसको डबल कर लेंगे और यहाँ से हम हल्की सी राउंड शेप दे के कट कर लेंगे। बस जस्ट इसके कॉर्नर्स को हमने राउंड करना है। ये देखें, इतना बारीक बारीक सा।
ये कटिंग हो चुका है। वैसे तो इसकी जो शलवार का कपड़ा है हम उसके साथ में भी ये लगा सकते हैं। ये जो नेक के नीचे मैंने यूज़ किया है बिल्कुल सेम कलर का है, वो भी लगा सकते हैं, लेकिन उसकी निस्बत ये मेरे पास बॉर्डर है इसके साथ जो शर्ट के साथ था, मैं इस बॉर्डर के ऊपर बैन बनाऊंगी क्योंकि ये वाला डार्क कलर है, ये इस पर ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। और इसके बॉर्डर का प्रिंट भी बहुत प्यारा है। ये बॉर्डर तो डबल है, ये भी है और साथ में ये भी है, लेकिन मैं ये इस पर बैन बनाना चाह रही हूँ, इसलिए मैं इसके ऊपर बुकरम अटैच करूँगी ताकि ये वाली साइड बाहर वाली साइड पे रहे और ये अंदर चली जाए। ये हमने इस पर अटैच कर लिया है बैन। अभी हम ये जो दरमियान में बॉर्डर की लाइन है येलो वाली, यहाँ से हम इसको कटिंग करके अलग कर लेंगे और ये वाला हिस्सा में हम इसके ऊपर रख के अटैच करेंगे। मैंने ये इसको इस साइड पे इसलिए नहीं किया है, आप वैसे ज़्यादा कपड़े वाली साइड पे ये गुलाई रख के तो आप इसी तरह से उसको ऐसे टर्न करके साथ साथ सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि ये ये वाली साइड जो है ये बॉर्डर की इस तरह थी कि ये उल्टी हो जाती, फिर ये उल्टा अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं इसको ऐसे रखना चाह रही थी, इसलिए फिर मैंने इसको दूसरे रुख में अटैच किया है। ये हमने इनको अलग कर लिया है। अभी सबसे पहले ये वाली जो साइड है इस पर इस तरह से सिलाई लगा देंगे। व्यूअर्स, ये इधर मैंने एक एक पैर की सिलाई लगा ली है जो स्ट्रेट साइड थी, और जो साइडों पे हमने थोड़ा थोड़ा सा राउंड किया था वो हम इसकी भी सीधी साइड रखेंगे और इसकी उल्टी साइड रख के यूँ इस तरह इसके साथ साथ राउंड में सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से हम सिलाई स्टार्ट करेंगे। यहाँ से सिलाई को दो दो दफ़ा डबल कर लें ताकि यहाँ से सिलाई निकले ना, और इस तरह से इस राउंड के साथ साथ यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे और ये इतना इतना फैब्रिक एक्स्ट्रा रखेंगे जो कि हमारी सिलाई में आएगा। ये हमने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ से हम इसके साथ साथ ही इसको कट कर देंगे राउंड, और यहाँ पे हल्के हल्के से नोचेस लगा लेंगे इस सारे राउंड के साथ साथ, और इसको फिर इस तरह से दूसरी साइड पे टर्न कर देंगे। व्यूअर्स, ये इस तरह हमने इसको दूसरी साइड पे टर्न कर लिया है। इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे और अभी इसे शर्ट पे अटैच करने के लिए यहाँ से इसको इस तरह से डबल करेंगे। ये देखें, इसकी ये वाली साइड भी बहुत नीट लग रही है और बहुत खूबसूरत लग रही है। ये शर्ट के साथ जो बॉर्डर दिए होते हैं वो बहुत ज़्यादा काम आते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं ड्रेसेस पे डिज़ाइनिंग करने के लिए। मैं आपके साथ शेयर कर करूँगी बाद में वीडियो के एंड में। मैंने अपनी बेटी की बहुत खूबसूरत एक शर्ट बनाई है, उसमें ये बॉर्डर यूज़ किया हुआ है और बहुत खूबसूरत लग रहा है। आप मेरे चैनल पे विज़िट करके भी देख सकते हैं। ये देखें, इसका सेंटर कर लेना है हमने और सेंटर पे इस तरह से हमने कट लगा देना है। जिस तरह से हमने बैन का सेंटर लिया था इसी तरह से हमने शर्ट के बैक गले का सेंटर लेके यहाँ पे उसी तरह से छोटा सा कट लगा देना है।
अब ये इस तरह से शर्ट को इस तरह रख लेना है और ये बैन की ये जो हमने जिस साइड पे बुकरम लगाया था वो साइड बाहर आएगी, इसलिए उसको ऊपर रखना है और यहाँ से इसलिए इस कट को कट से मिलाना है जो हमने लगाया था और यहाँ पे हमने सिलाई लगानी। लेकिन याद रखें कि सिलाई लगाने से पहले ये जिस जगह पे बिल्कुल फिक्स आ रहा है बराबर, यहाँ पे मार्क कर लें ताकि आपको सिलाई लगाना आसान हो, सिलाई आगे पीछे ना हो। तो अभी हम इसी तरह से ये इसको सेंटर से सिलाई लगाएंगे। वैसे तो इसको एक साइड से भी हम मेजर करके लगा सकते हैं, लेकिन सेंटर से इसलिए बता रही हूँ ताकि दोनों साइडें बराबर हों और आपके लिए लगाना मुश्किल ना हो। ये देखें व्यूअर्स, इस तरह से मैंने मार्क कर लिया है जिस जगह पे मैंने सिलाई अटैच करनी है। जब बिल्कुल तीरे की सिलाई पे पहुंचना है तो ये शर्ट बिल्कुल मामूली मामूली सा एक एक पैर से भी थोड़ा कम, इतना इतना शर्ट का पीस अंदर आना चाहिए, यानी कि एक एक पैर के जितना थोड़ा थोड़ा सा शर्ट का पीस अंदर आना चाहिए। फिर उसके ऊपर से वो बैंड टर्न करेगा तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि ये नेक के बराबर होना चाहिए, ये थोड़ा सा इस तरह से बाहर निकाल के हम अपनी मार्क लाइन को सामने रखेंगे, बस उसी के ऊपर इस तरह से stitching करेंगे। ये देखें व्यूअर्स, इतनी इतनी शर्ट की साइड अंदर आई है और ये देखें इतना नीट सा लग रहा है। इसी तरह से हम दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा लेते हैं और फिर बाद में हम इसके ऊपर रख के सिलाई लगाएंगे। और ये जो अंदर वाली साइड पे बॉर्डर आया है ये इस तरह से, ये भी अच्छा लग रहा है। व्यूअर्स, ये कंप्लीट बैन अटैच हो चुका है। ये देखें, सिलाई लगाने का मैं ये बताना चाह रही थी कि सिलाई लगाने का सबसे बेनिफिट क्या हुआ है कि ये बिल्कुल भी आपकी सिलाई बाहर नज़र नहीं आ रही। और ये देखें इस साइड से भी कितनी नीट लुक आ रही है। अभी हम इस तरह से इसको सीधा करते रहेंगे और इसके साथ साथ सारे सिलाई लगा लेंगे यहाँ कॉर्नर पर तक। ये देखें इसके कॉर्नर्स भी कितने नीट बने। जब आप कॉर्नर बनाने लगें तो इस तरह से इसको ऊपर की साइड को खोल दें तो फिर आप कॉर्नर तक सिलाई लगा सकते हैं बिल्कुल आसानी के साथ। और अगर चाहें तो अपनी मर्ज़ी है, अगर चाहें तो इसके साथ साथ भी अभी सिलाई लगा लें और अगर आप ना चाहें तो सिलाई ना लगाएं, ऐसे भी अच्छा लग रहा है। मैं फिर से वही बात बार बार रिपीट कर रही हूँ कि जब भी आप सिलाई स्टार्ट करें तो उसे अच्छे से पक्का कर लें ताकि सिलाई निकले ना, क्योंकि एक दफ़ा जो स्टिच हो जाता है उसके बाद जो सिलाई निकल जाती है तो फिर वो वाली नफासत नहीं रहती उसमें। अभी इस तरह से इसको सेट करते जाएंगे और साथ साथ इसको स्टिच करते जाएंगे।
ये सिलाई हम बिल्कुल किनारे किनारे पे लगाएंगे। व्यूअर्स, ये वो शर्ट थी जो मैंने वीडियो के मिड में बताया था कि मैं आपको बताऊंगी कि बॉर्डर्स अटैच किए हैं। ये देखें, बॉर्डर्स के साथ मैंने इस शर्ट को इतना खूबसूरत सा बनाया है। इन पे भी मैंने एक बहुत अच्छी सी वीडियो बनाई है अपने बच्चों की ड्रेस डिज़ाइनिंग पे, जिसमें बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइनिंग आइडियाज़ आपको मिल सकते हैं अपने बच्चों के लिए। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की डिज़ाइनिंग की बच्चों के फ़्रॉक्स की वीडियो आपको मेरे चैनल पे आसानी से मिल सकती हैं, जिससे आप इतने ज़बरदस्त बच्चों के ड्रेसेस रेडी कर सकते हैं। ये शर्ट की बैक साइड है, इसकी कंप्लीट वीडियो मैंने बनाई है। ये देखें, इसके साथ मैंने ये शरारा बनाया है। इसकी कंप्लीट वीडियो आप मेरे चैनल पे विज़िट करके देख सकते हैं। व्यूअर्स, ये देखें किस तरह से खूबसूरत और नीट सा बैन लग चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। और अगर आप ये नेक की वीडियो देखना चाहें तो हमारे चैनल को विज़िट कीजिए। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए बेल के आइकन को प्रेस कीजिए और हमें फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको आज की हमारी ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।